नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. ऋषि पंचमी भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है और ऋषि पंचमी कोई त्योहार नहीं है, बल्कि इस दिन भगवान की पूजा नहीं की जाती, बल्कि सप्त ऋषियों की पूजा अर्चना की जाती है। और इस बार ऋषि पंचमी 11 सितंबर शनिवार के दिन मनाई जाएगी। ये व्रत महिलाओं के लिए अटल सौभाग्यवती व्रत माना जाता है, क्योंकि इस व्रत को रखने से महिलाएँ रजस्वला दोष से मुक्ति पा जाती हैं, मुक्त हो जाती हैं। मान्यता है कि अगर महिलाएँ ऋषि पंचमी का व्रत के समय गंगा स्नान कर ले तो उसका फल कई सौ गुना बढ़ जाता है। अगर आप गंगा स्नान नहीं भी कर सकते हैं तो नहाने के पानी में गंगा जल डाल लें या फिर आप नहाने के बाद हल्का सा गंगा जल का छिड़काव माथे पर कर लें। ऋषि पंचमी के व्रत को पूरी श्रद्धा से अगर करें तो जीवन के सभी दुख दूर होते हैं और इस दिन विधि पूर्वक व्रत किया जाता है। ऋषियों की पूजा करना, व्रत कथा पढ़ना, मंत्रों का जप करना जीवन में उन्नति करवाता है। तो ऋषि पंचमी के दिन पूजा के दौरान कुछ मंत्र हैं जिनको पढ़ना बहुत शुभ माना जाता है और कहा जाता है व्रत के दिन जितना ज़्यादा हो सके भगवान का स्मरण करना चाहिए। तो आप ऋषि मुनियों के मंत्र का जाप ध्यान करके भी पापों से मुक्त हो सकते हैं। इस दिन कथा सुनने का विधान है। तो पहले हम कथा सुन लेते हैं दो शब्दों में, फिर हम आगे की बातें करेंगे। देखिए, भविष्य पुराण के अनुसार एक उत्तक नाम का ब्राह्मण अपनी पत्नी सुशीला के साथ रहता था और उसका एक पुत्र और पुत्री थी। दोनों ही विवाह योग्य थे। पुत्री का विवाह उत्तक ब्राह्मण ने सुयोग्य वर के साथ कर दिया, लेकिन कुछ ही दिनों बाद उसके पति की अकाल मृत्यु हो गई। इसके बाद उसकी पुत्री मायके वापस आ गई। एक दिन विधवा पुत्री अकेले सो रही थी, तभी उसकी माँ ने देखा कि पुत्री के शरीर पर कीड़े उत्पन्न हो रहे हैं। अपनी पुत्री का ऐसा हाल देखकर उत्तक की पत्नी व्यथित हो गई और अपनी पुत्री को पति उत्तक के पास लेकर गई और बेटी की हालत दिखाते हुए कहती है, हे प्राणनाथ, मेरी साध्वी बेटी की ये गति कैसे हुई? उत्तक ब्राह्मण ने ध्यान लगाने के बाद देखा कि पूर्व जन्म में उसकी पुत्री ब्राह्मण की पुत्री थी, लेकिन राजस्वला के दौरान उसने पूजा के बर्तन छू लिए थे और इस पाप से मुक्ति के लिए ऋषि पंचमी का व्रत भी नहीं किया था। इस वजह से उसे इस जन्म में शरीर में कीड़े पड़े। फिर पिता ने बताया कि पुत्री ने इस जन्म में इन कष्टों से मुक्ति पाने के लिए पंचमी का व्रत किया और इस व्रत को करने से उत्तक की बेटी को अटल सौभाग्य की प्राप्ति हुई। इस दिन कुछ खास प्रयोग भी किए जाते हैं। आइए जानते हैं पूजा विधि।
हिंदू धर्म में ऋषि पंचमी के व्रत का विशेष महत्व है, क्योंकि जो भी व्यक्ति श्रद्धा से इस व्रत नियम का पालन करता है, सारे दोषों से मुक्ति मिल जाती है और ख़ास तौर पर सप्त ऋषियों को समर्पित ये व्रत है तो धन धान्य की वृद्धि होती है, समृद्धि होती है, संतान प्राप्ति की कामना भी पूरी होती है। तो ऋषि पंचमी का व्रत की पूजा विधि, मंत्र कथा, शुभ मुहूर्त तमाम बातें जारी है। देखिए, पंचमी तिथि की शुरुआत 10 सितंबर की रात नौ बजकर संतावन मिनट से हो जाएगी और समाप्ति 11 सितंबर को शाम सात बजकर सैंतीस मिनट पर होगी। और इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक। और इस बार ये पर्व 11 सितंबर को मनाया जा रहा है। व्रत रखने वाले लोगों को इस दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठकर स्नान कर लेना चाहिए और इसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। फिर घर के पूजा स्थान पर अच्छे से सफाई करके आप हल्दी से चौकोर मंडप बनाएं, फिर उस पर सप्तऋषियों की स्थापना कर व्रत करने का संकल्प लें। इसके बाद सप्तऋषियों की सच्चे मन से पूजा करें। पूजा स्थल पर एक मिट्टी के कलश की स्थापना करें। कलश में हल्दी की गांठ, सुपारी और एक सिक्का डालें। आम के पल्लव रखें, उस पर एक नारियल या एक केला या एक सेब रख दें और कलावा बांध दें। कलश के गले में भी कलावा बांधें और सुमंगल प्रतीक चिन्ह बना दें। अब सप्तऋषियों के समीप दीप और धूप जलाएं, गंध पुष्प नैवेद्य अर्पित कर व्रत की कथा सुनना है। इसके बाद उनको अर्घ दें। व्रत कथा सुनने के बाद आरती करें और सप्तऋषियों को मीठे पकवान का भोग लगाएं। अगर आप व्रत रखती हैं तो केवल एक बार रात के समय भोजन किया जाता है। आप दिन में चाय वगैरह ले सकते हैं, लेकिन व्रत रखने वाले लोगों को इस दिन पृथ्वी में पैदा हुए चीज़ें नहीं खाना चाहिए। यानी कि ज़मीन के अंदर जो भी चीज़ें उगाए गए हैं वो सभी चीज़ें इस दिन नहीं खाना चाहिए और साग भी नहीं खानी चाहिए इस दिन। देखिए, पुराने वक्त में महिलाओं के लिए माहवारी के समय पूजा अपराध के कई नियम बताए गए थे और इसलिए ऐसा कहा जाता था कि जो इन नियमों का पालन नहीं करेगा उन्हें दोष लगेगा और इस दोष के निवारण के लिए ही महिलाएं यह व्रत का पालन करती हैं। माना जाता है कि जो महिला इस व्रत का पालन करती है उसे न केवल दोषों से मुक्ति मिलती है बल्कि उस उन्हें संतान की प्राप्ति होती है, सुखी दाम्पत्य जीवन का आशीर्वाद मिलता है। और उद्यापन कैसे करेंगे? देखिए, माना जाता है अगर ये व्रत एक बार शुरू कर दिया जाए तो इसे हर वर्ष करना आवश्यक हो जाता है और फिर वृद्धावस्था में ही इस व्रत का उद्यापन किया जा सकता है, यानी जब आप फ्री हो जाती हैं महीने के दर्द से। और इस व्रत के उद्यापन के लिए ब्राह्मणों को भोज करवाया जाता है और भोज के लिए सात ब्राह्मण को सप्तऋषि ऋषि का रूप मानकर उन्हें वस्त्र, अन्न, दान, दक्षिणा दी जाती है। तो इस तरह से आप इस व्रत का उद्यापन करेंगी और इस दिन आ, समस्त पापों की जो पाप हैं उनसे जाने अनजाने कुछ पाप हो गए हैं उनसे मुक्ति पाने के लिए सप्त ऋषियों की पारंपरिक पूजा की जाएगी। तो सात ऋषियों के नाम क्या है जो सुना जाता है आज आज उनके नाम सुनने मात्र से कष्ट मिटते हैं। ऋषि कश्यप, ऋषि अत्रि, ऋषि भारद्वाज, ऋषि विश्वामित्र, ऋषि गौतम, ऋषि जमदग्नि और ऋषि वशिष्ठ। इन्होंने समाज कल्याण के लिए काम किया था, इसीलिए उनके सम्मान में व्रत रखा जाता है और पूजा किया जाता है। अब धार्मिक ग्रंथों के अनुसार कोई भी व्यक्ति, खासकर महिलाएं, इस दिन सप्त ऋषियों का पूजन करती हैं तो सभी दोष से मुक्त हो जाती हैं और जो भी अभी तक जीवन में जाने अनजाने पाप हुए हैं उनसे आप प्रायश्चित कर बच जाती हैं। तो ये तो थी कुछ नियम, विधि, महत्व और ऋषि पंचमी के कुछ खास प्रयोग। तो आइए जानते हैं उनको मनाने के लिए क्या अर्पित करें कि आपके जो पुण्य फल है वो कई गुना बढ़ जाए। देखिए, सबसे पहली बात, देखिए आप जब पूजा कीजिएगा तब पंचरत्न यानी कि आप पांच तरह के फल या पांच तरह के पुष्प और साथ ही आप इसके बाद जो पंचगव्य जिसको कहते हैं यानी पंचामृत या फिर पंचगव्य गोबर, मूत्र, दूध, गाय का मूत्र, दही, घी का सेवन करें और घर आकर पूरे घर को आप गोबर से ही लिपाइएगा। इससे क्या होता है, आप पूरी तरह से सात्विक रहते हैं। और इस दिन पूजन के बाद पूजन की सामग्री ब्राह्मणों को दीजिएगा और नमक तो बिल्कुल भी मत खाइएगा। हल से जुते हुए खेत का अन्न भी नहीं खाना है, इसलिए इस बात का ध्यान रखिए। और अगर आप अष्टदल कमल बनाकर उनके दलों में अत्रि, भारद्वाज, विश्वामित्र, वशिष्ठ आदि ऋषियों व अरुंधति की पूजन करें तो सर्वोत्तम होगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।